जहां basanti इतने दिनों से anita ji, lala ji और lala ji के बच्चों पे गंदे गंदे इल्जाम लगा रही थी, उन्हें जो है केस के लिए पोक कर रही थी, वहीं पर anita ji गांव पहुंच चुकी हैं। और गांव पहुंचने के बाद anita ji की जब वीडियो आई तो उनका टाइटल कुछ ऐसा था, इतने दिन से भगोड़ा भगोड़ा कह रहे थे, अब घर में सन्नाटा छा गया है। अचानक से फूलन देवी जो है एकदम से शांत कैसे हो गई है, ये सब देख के लोग बहुत ज्यादा हैरान है। इवन एक दो दिन से तो भाई वीडियो भी बड़ी पॉजिटिव आ रही है, अब तो कुछ भी लगता है उनको script नहीं मिल रही। तो guys welcome back to my channel roastwithjiya. तो यहाँ पर बात करने वाले हैं anita ji की वीडियो के ऊपर। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। anita ji की वीडियो से काफी कुछ क्लियर हो गया है, जो कि फूलन देवी बहुत दिनों से बोल रही थी कि पूरे गाँव वाले हमारी साइड हैं, हम सब लोगों से पूछवा देंगे हमारे ऊपर कितना अत्याचार हुआ है, हमारे साथ क्या-क्या ये लोग करते हैं, हमें जीने नहीं दे रहे और एक विधवा औरत को जो है बहुत परेशान कर दिए हैं, जब से मेरे पति गए हैं तब से मुझे जीने नहीं दे रहे लोग, पता नहीं अनाप शनाप क्या क्या उन्होंने इल्जाम लगाए थे। तो anita ji जो है फाइनली जब गांव पहुंची उसके बाद हमारी जो फूलन देवी है एकदम से चुप्पी लगा ली कि दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। anita ji ने जो उनके चाचा ससुर हैं उनसे सारी बातें पूछवाई हैं, उनके चाचा ससुर ने हर चीज वही बताई है जो anita ji हमें शुरू से बताती आ रही थी। वो बात कर रही थी कर्जे की कि बताइए बाबूजी ने कर्जा लिया था, किस लिए लिया था। यहाँ पर उनके चाचा ससुर ने बोला कि भाई शादी ब्याह हुई थी उसके लिए कर्जा लिया था। अब एक बात तो तय है कि बाबूजी ने जो है लगता है अपनी बेटियों की शादी कर्जा लेके करी थी, जिसका भुगतान lala ji ने किया। और lala ji कोई गलत नहीं बोल रहे थे, lala ji ने बिल्कुल सही बोला था कि मैंने इस घर का जितना भी कर्जा था वो सारा मैंने उतारा है, क्योंकि ये बात जो है उनके चाचा जी के मुंह से साबित हो गई है। नहीं तो वेट है वो 10 लाख रुपए का कि भाई वो जो दादाजी के पास 10 लाख रुपए थे उसका भी जरा प्रूफ मिल जाए और सब लोग जो है तब जाके उनसे फूलन देवी से जवाब मांगे कि भाई वो 10 लाख रुपए गए तो गए कहाँ, आप हमें ये बताइए। अच्छा, बहुत सारे लोग यहाँ पर कमेंट करने आएंगे कि 10 लाख रुपए जो हैं उनके पास थे तो अपना कर्जा क्यों नहीं उतारा, तो वो 10 लाख रुपए उन्होंने तब जोड़े थे जब वो अच्छा खासा कमाते थे। अब फूलन देवी की अगर आप लोगों ने वीडियो देखी होगी, उसने अपनी वीडियो में पहले ही बोल दिया था, खुद ही बाबूजी को एक्सपोज कर दिया था कि मेरे भाई जब ये घर देखने आए थे ना तो घर ये तब बना हुआ था और प्लस जो है मतलब कच्चा घर ये उस टाइम पे था और हमारे जो बाबूजी है ना वो अच्छा खासा खूब कमाते थे, तो उस कमाई से ही जो है ना बाबूजी ने वो पैसा जोड़ा था। बात करें घर की तो वो भी देखिए उन्होंने एक्सेप्ट किया है, इनके चाचा जी ने बोला है कि भाई ये घर भी जो है ना तुमने ही बनवाया है, प्लस पूरा कर्जा तुमने उतारा है। अच्छा, यहाँ पर anita ji और तो ये घर बनवाने को तैयार ही नहीं थे, वो लोग तो बोल रहे थे कि हम कहीं और घर बना लेते क्योंकि ये टूटा फूटा है।
लेकिन जिसको मेन कल्प्रिट बोला जाता है, मतलब इनके घर के जो है बड़े हैं, मतलब बाबूजी दादाजी, उन्होंने इन्हें बोल के ये घर बनवाया कि ये वाला घर बनवा लो, ये टूटा फूटा यहीं पर रह लेना। और गांव में यही होता है कि भाई जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका मान सम्मान किया जाता है, लेकिन वो कहते हैं ना कि किसी के अंदर आप झांक के नहीं देखा है कि वो इंसान कैसा है, कल को वो कैसे पलटी मार लेगा। जैसे आज जो है दादाजी ने पलटी मारी है कि ये तो स्वाभाविक है, कोई भी बच्चा होगा, कोई बेटा होगा, बेटी होगी, वो अपने माँ बाप पे विश्वास करेंगे क्योंकि उन्होंने जन्म दिया है। यही कुछ लाला जी ने किया कि भाई अपने बाप के कहने पे उन्होंने घर वर बनवा दिया, रहने लगे। जब भी लाला जी ने ये घर बनवाया था, मतलब टूट फूट ये प्लस्तर वगैरह करवाया था, तो खुद फूलन देवी ने मना किया था कि मेरे ये दो कमरे हैं तो इनका जो है प्लस्तर वलस्तर नहीं करवाना, मैं खुद ही करवाऊंगी, तो उन्होंने नहीं करवाया। ही इनके केस की बात, तो ये तो इनके चाचा जी ने भी इनको बोला है कि भाई देखिए लाला जी और बच्चे नहीं आ रहे हैं तो इससे क्या है कि केस कमजोर पड़ जाएगा, क्योंकि जज के सामने पेश होना पड़ेगा और अगर वो लोग पेश नहीं होंगे तो बेल नहीं मिलेगी और आपका केस जो है कमजोर हो जाएगा। लेकिन हमारी फूलन देवी ने भाई पूरा चक्कर भी उन लोगों के लिए रचा हुआ है और हो सकता है कि कहीं ना कहीं अनीता जी या लाला जी को इन चीजों की खबर भी लग गई हो कि वो जो है आगे क्या करने वाली है, उसका क्या प्लान है, तभी शायद वो लोग गांव में नहीं आ रहे। इस तरीके का दुष्कर्म का आरोप जो फूलन देवी ने लगाया है ना, तो इसमें सच माने तो जल्दी से बेल भी नहीं मिलती। ये जितनी इनकी लैंग्वेज समझ आई वो यही आई कि भाई जब घर के जो पेपर की बात कर रही थी अनीता जी कि ये पेपर के लिए बहुत ज्यादा उछल रही है, पेपर बनवाओ ये बनवाओ, तो मुझे जहां तक ये समझ आया कि चाचा जी जो है वहां पर ये बोल रहे थे कि भाई हमारा भी बंटवारा, क्योंकि वो उनके भाई हैं, कभी आज तक पेपर वेपर नहीं बने हैं। गांव में जैसे पंचायत में बंटवारा होता है कि ये खेत तुम्हारा, ये इधर, ये उसका, तो ऐसे ही हुआ है। सेम बंटवारा ऐसे ही इनका भी हुआ था अनीता जी और फूलन देवी का। लेकिन अब फूलन देवी को तो भैया केस तभी वापस लेना है जब वो पूरा हिस्सा ले लेंगी। हिस्से का मतलब जो है पूरे वो कागज बनवाना चाहती है, प्लस बने बनाए घर में से भी उनको हिस्सा चाहिए। जैसे वो अपनी वीडियो में बोल रही थी, लांछन लगा रही थी, दिल्ली वाला घर भी हमारा है, सब लोग हमारा ये जो है हिस्सा खा के बैठ गए हैं, मैं बेचारी गरीब हूँ, अबला नारी हूँ। अरे क्या अबला नारी हो यार, मतलब तुम किसी दूसरे इंसान के ऊपर इतने गंदे गंदे आरोप लगाती हो, विधवा जो है कार्ड खेलती हो लोगों के साथ और ऊपर से बोलती हो मैं अबला नारी हूँ। भैया आज जो इनकी वीडियो आई थी, इनके टाइटल तो कुछ आपको पता ही है, जो हमेशा जो है अनीता जी के ऊपर ही रहते हैं कि अभी जो है भगवान आगे देखेगा, सबका भगवान ही न्याय करेगा, ऐसे करेगा वैसे करेगा। बाकी इनकी वीडियो के आज कमेंट सेक्शन ऑफ है। कमेंट सेक्शन ऑफ होने की वजह भी यही खुद है। हमारी फूलन देवी जो है चक्की पर गई थी, चक्की पर गई, आप लोगों ने देखा, वहां पर जाके भैया इनको जो है हर चीज से व्यूज लेने हैं, हर चीज में कंटेंट दिखाना है। अच्छा अभी तक तो ये जो है दादाजी को ऐसा दिखाती थी बिना कपड़ों के, जब भी लोगों ने इनको हमेशा कमेंट किए हैं कि दादाजी को ऐसे मत दिखाया करो, कभी मालिश कर रही है रगड़ रगड़ के, कभी नहला रही हैं। अरे अरे इंसान नहा रहा है, सारी दुनिया नहाती है भाई, वो कुछ अलग थोड़ी नहला रही हो तुम। क्या दिखाना है इन सब चीजों का, ये क्या मतलब है सोशल मीडिया पे दिखाने का। लेकिन आज हमारी फूलन देवी ने तो हद ही कर दी भैया। चक्की पर गई और वहां पर जो है वो जो मतलब काम करते हैं वहां पर, उन्होंने शर्ट ही नहीं डाल रखी थी, खाली उन्होंने एक लोअर डाला हुआ था जिसमें वो बहुत ही गंदे लग रहे थे। इसके ऊपर भाई हमारी फूलन देवी को आए बहुत सारे हेट कमेंट्स, मतलब ये बर्दाश्त नहीं कर पाई। मतलब जब इनके चरित्र के ऊपर किसी ने कमेंट किए और अभी बोला नहीं सिर्फ कमेंट किए हैं, तो इनको बर्दाश्त नहीं हुआ, इन्होंने कमेंट सेक्शन ऑफ कर दिया। लेकिन ये खुद किसी के चरित्र के ऊपर कितना भी नीचे गिर सकती हैं, ये चाहे तो किसी के पति के ऊपर इल्जाम लगा सकती है, उनके बच्चों के ऊपर इल्जाम लगा सकती हैं, इवन anita ji के ऊपर भी इल्जाम लगा सकते हैं। जो पति इस दुनिया में नहीं है, पितृपक्ष चल रहे हैं, इनको जरा सी शर्म भी नहीं आई कि मैं उनके बारे में क्या इल्जाम लगा रही हूँ। anita ji को तो बदनाम किया ही किया, लेकिन साथ में अपने पति को भी बदनाम किया। अब वो क्या ऊपर से देख नहीं रहे होंगे कि हमारी पत्नी जो है हमारे चरित्र पे कैसे गंदे गंदे लांछन लगा रही है। एक वीडियो आई थी तो मुझे लगता है कि शायद ये मेरी वीडियो देखती है, क्योंकि मैंने अपनी दो तीन वीडियो में एक डायलॉग बोला था कि भाई आगे आगे ये चलती हैं और पीछे पीछे anita ji चलती हैं। तो इन्होंने अपना टाइटल ही वो बना दिया। इनका टाइटल ऐसा था, सभी बातों की शुरुआत पहले की, अब मैं जवाब दे रही हूँ, इनके पीछे पीछे आ रही हूँ। कि शुरुआत जो है अनीता ने करी है, मैं तो खाली इनकी बातों का जवाब दे रही हूँ। अरे भाई को तुम बुलाती हो, पिटवाती तुम हो, मार पिटाई तुम्हारी तरफ से पहले हुई और वो लोग जो है मार पिटाई के ऊपर अगर एफआईआर कराए तो ये बोलती हैं कि उन्होंने फर्स्ट किया है। एक बात तो है कि हमारी फूलन देवी जो है काफी ज्यादा चतुर चालाक हैं, और लेकिन कई बार जब गुस्से में ये आती है ना, वीडियो बनाती है, तो काफी कुछ अपने आप को ही एक्सपोज कर देती हैं, जैसा कि इन्होंने दादाजी के पैसे को लेके एक्सपोज किया था। ये ये भी बोल रही थी कि गांव वालों से सब पूछवा देंगे और गांव वालों के साथ देखिए कितना अच्छा मेल मिलाप है हमारा, ये है वो है। तो आज वो गांव वाले कहाँ गए? आज उन गांव वालों ने तुम्हारी साइड क्यों नहीं ली? क्यों anita ji की साइड से जो है तुम्हारे चाचा ससुर बोले, तुम्हारी साइड से क्यों नहीं बोले? क्योंकि वो लोग गवाह हैं उस टाइम के जब जब तुम्हारा बंटवारा हुआ, लाला जी ने कर्जा उतारा था, तो उस चीज के वो गवाह हैं, तभी तो उन्होंने बोला। और वो कोई बाहर के लोग तो नहीं है, वो तो खुद तुम्हारा ब्लड रिलेशन है, मतलब तुम्हारे जो बाबूजी हैं उनके सगे भाई हैं और बिल्कुल तुम्हारे पड़ोस में रहने वाले हैं, तो उनसे अच्छा कौन जान सकता है। फूलन देवी कितनी वीडियो के आप कमेंट सेक्शन ऑफ करोगी? जिन लोगों ने जो लिखना है वो तो अगर आप नेक्स्ट वीडियो डालोगी या पुरानी वीडियो होंगी वहां पर भी जाके कमेंट कराएंगे। हाँ, नेक्स्ट वीडियो में ये चीज जरूर बताना कि आपने कमेंट सेक्शन क्यों ऑफ किया, क्या आपको सच में बुरा लगा कि भाई लोगों ने आपको इतनी ज्यादा हेट दी? तो अगर आपको इतना ज्यादा बुरा लगा तो एक बार आप खुद जो है anita ji की जगह पर रहकर देखिए और तब देखिए कि भाई अगर आपके ऊपर जो है इतना गंदा लांछन लोग लगा रहे हैं कमेंट सेक्शन में और आपने किसी के ऊपर लगाए तो उसको कितना बुरा लगा होगा। गाइस, आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो पे कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय बाय, मैं मिलती हूँ एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।